Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में ऑनलाइन फॉर्म फिल करके आपको हम बताने जा रहे हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप वैकेंसीज का, जो कि निकाली गई है south eastern railway Kolkata division से। टोटल सत्रह सौ पचासी पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। देखिए, इसकी डिटेल्स वाली वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, आप सामने नहीं देखी है सो प्लीज़ वीडियो जरूर देखिएगा। डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगी। अगर आपको लगे वीडियो देखने के बाद आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, तो चलिए इस वीडियो को आप कंटिन्यू कीजिएगा, क्योंकि हम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आपको इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करनी है। देखिए गाइस, मैं एक बात बताना चाहता हूँ, रेलवे से अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज अभी बहुत ही ज़्यादा निकल रही है। पिछले साल अगर मैं बात करूं, तीन साल जो प्रीवियस निकली है उससे कहीं ज़्यादा इस बार वैकेंसीज निकल रही है। तो ऐसा प्लीज़ कभी ना सोचें, इसको डीमोटिवेशन में ना लें। कुछ रेलवे अच्छा करने जा रही है और जो आपको कुछ दिन बाद ही पता चलेगी। और अप्रेंटिसशिप आप नहीं किए अभी तक ले क्यों कहीं से भी नहीं किए, सो प्लीज़ रिक्वेस्ट ज़रूर होगी, ज़रूर कीजिएगा। खास करके मैं वैसे कैंडिडेट से बात कर रहा हूँ जिसका एज जो है 25 के अबव होने जा रहा है, क्योंकि अगर आप रिसेंटली पास आउट हैं, आपकी एज 20 प्लस है, तो आपकी कोई भी दिक्कत नहीं, आप अभी आराम से वेट कर सकते हो। लेकिन आपकी 25 है, सो प्लीज़ रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर लो, बेनिफिट्स होगी, क्योंकि रेलवे ग्रुप डी वैकेंसीज निकालने वाली है 2022 में भी, यहाँ पर एएलपी एंड टेक्नीशियन की भी वैकेंसीज निकलने वाली है, तो कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट्स देखने को ज़रूर मिलेगा गाइस। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ, बाकी बात आपकी मर्जी, आप अप्लाई करो ना करो, मेरा काम है। आपको कैसा डिसाइड लगा ये भी बिल्कुल ज़रूर बताइएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। ध्यान रखिएगा, एक लिंक मिलेगी Apply Online करके डिस्क्रिप्शन में, उस वीडियो उस लिंक को क्लिक कीजिएगा तो बिल्कुल इसी तरह का इंटरफेस आपको नजर आएगा। यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस आप रीड कर सकते हैं। आपको पेमेंट करना है hundred rupee for general OBC only male candidate को, अदरवाइज जितने भी S T S C and female candidate हैं उसके लिए कोई भी फी नहीं लगने वाला है। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करें, क्योंकि सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन होगा। जहां पर अपना यूनिट सेलेक्ट करें तो यूनिट आपको मिलेगी डिटेल्स वाली वीडियो में, नोटिफिकेशन में आप देख लीजिएगा। चलिए मैं रांची से अप्लाई करना चाहता हूँ, रांची यूनिट सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद जो भी आपको सब यूनिट लगे वो सेलेक्ट करें। उसके बाद अपना ट्रेड सेलेक्ट करें, जैसे कि मैं इलेक्ट्रिशियन सेलेक्ट करता हूँ। देन कंटिन्यू सेक्शन पे क्लिक करें। उसके बाद आपको यहाँ पे यस करनी होगी, आर you differently able, अगर आप एबल्ड हैं तो यस करें अथवा नो करें। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करें, <clears throat> देन आपको यहाँ पे कंटिन्यू कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी फॉर कैंडिडेट नेम, अपना नाम फिल करें टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग, यानी कि मार्कशीट में जो भी नाम आया आपका सिर्फ वही फिल करें। कई बार होता है कि स्टूडेंट को नाम होता है रिया कुमारी शर्मा, बाद में पता चला कि एडमिट कार्ड में जो टेंथ का मार्कशीट है उसमें रिया शर्मा है ओनली, तो ये देखकर फिल करें। कई कई सारे स्टूडेंट गलती करते हैं। अपना नाम फिल करें, यहाँ पे अपने फादर का नाम, यहाँ पे अपने मदर्स का नाम, अपनी सेलेक्ट कम्युनिटी करें, अपनी कम्युनिटी जो भी S T S C O B C अपना फिल करें। उसके बाद अपना डी ओ बी फिल करें। डी ओ बी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, जो कि डेट वाइज आराम से यहाँ पे देख लेना। उसके बाद यहाँ पे फिल कर लेना। देन आपको यहाँ पे मंथ फिल करना, फिर डे फिल करना। आपको एज बताई जाएगी कि आपकी अभी कितनी उम्र हो रही है, यहाँ पर बता दिया जा रहा है। जेंडर अपना सेलेक्ट कर लें, मेल फीमेल आप जो भी हैं। रिलीजन सेलेक्ट करें, आप कौन से रिलीजन से बिलोंग करते हो, हिंदू, मुस्लिम, बुद्धिज्म, जैन, जो भी है। आधार कार्ड का नंबर आपको यहाँ पे अपना फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगी एक्स सर्विसमैन सिलेक्शन का, अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो येस करें अथवा नो करें। यहाँ पे मिलती है आर you what following, यानी कि आर यू जैसे आप ऐसे कैंडिडेट हैं जो सर्विंग है कहीं पर एक्स सर्विसमैन वगैरह में, तो आपको यहाँ पे देना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे अपना ईमेल आईडी फिल करें, कंफर्म ईमेल आईडी फिल करें, नहीं दोबारा ईमेल आईडी एंटर करें सेम। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर एंटर करें, देन आपको कंफर्म करना मोबाइल नंबर। ये ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर जो भी आप एंटर कर रहे हो, सो प्लीज़ रिक्वेस्टेड होगी सभी चीज़ें कंफर्म एक्टिव हो, आपका जो मोबाइल नंबर वही एंटर करें। यहाँ पर नियरेस्ट आपकी घर के नज़दीक में जो भी रेलवे स्टेशन है वो दें। उसके बाद एड्रेस कम्युनिकेशन, अपनी एड्रेस पूरा फिल करें और जो भी फिल कीजिएगा कैपिटल लेटर में फिल कीजिएगा। कहीं पर भी आप अप्लाई कर रहे हो, जब अपनी एड्रेस, नाम, पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल कर रहे हो, ध्यान रखिएगा सारी चीज़ें कैपिटल लेटर में फिल करें। Line one, line two, village, आपकी पोस्ट वगैरह जो भी है आराम से फिल करना। यहाँ से अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना, आप किस स्टेट से बिलोंग करते हो। उसके बाद यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना, आप जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। कम्युनिकेशन यानी कि प्रेजेंट एड्रेस, बाद में आपको परमानेंट एड्रेस फिल करनी होगी। आपकी जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करें। नेक्स्ट आपको मिल जाएगी यहाँ पर अपने पोस्ट सिलेक्शन का ऑप्शन नहीं है, आपको फिल करनी होगी जो भी आपका पोस्ट है, और अपने एरिया का यहाँ पे पिन कोड फिल करें। नीचे आपको परमानेंट एड्रेस फिल करनी होगी। परमानेंट एड्रेस अगर आपका सेम है तो सेम एज पे क्लिक कीजिएगा, जो आपने क्रॉसपोंडेंस एड्रेस ऊपर फिल किए सेम आपको नीचे फिल हो जाएगी, अदरवाइज अलग है तो आप अलग फिल कर लेना। टेंथ क्लास की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिल करें। यहाँ पर टेंथ का रोल नंबर फिल करें, जो भी टेंथ का एडमिट कार्ड में उसका रोल नंबर होगा। उसके बाद अपनी बोर्ड सेलेक्ट करें, टेंथ की बोर्ड आपकी क्या थी, जैसे कि मैं झारखंड से हूँ तो हमारा झारखंड बोर्ड है। बाकी बात आपका जो भी बोर्ड है अपना यहाँ पे फिल कर लेना, सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पे अपना मार्क्स ऑबिटेंट फिल करना। मार्क्स ऑबिटेंट यानी कि कितना मार्क्स आप लाए, मान लीजिए 400 मार्क्स आप लाए हो और यहाँ पे टोटल मार्क्स कितना था, मान लीजिए आपका 500 मार्क्स था। ओवरऑल आपकी जो भी परसेंटेज आई होगी ये शो करेगी। उसके बाद आपकी पासिंग ईयर और आपकी डेट होगी, पासिंग कब पास आउट की वो टेंथ का, ये आप मिल जाएगी आराम से, याद नहीं है तो मार्कशीट में देख लेना। उसके बाद आईटीआई की इन्फॉर्मेशन दें। यहाँ पर आईटीआई का सर्टिफिकेट नंबर, अपना NCVT, SCVT, passing year, ITI obtained marks, total marks, ITI overall percentage. Then आपको एक डिक्लेरेशन मिलेगी, डिक्लेरेशन पे टिक करें। उसके बाद नीचे आपको एक कैप्चा कोड दिखाई देगी, सेम मतलब बिल्कुल as it is captcha code यहाँ पे एंटर करें और क्लिक टू कंटिन्यू पे क्लिक करें। उसके बाद प्रीव्यू आपकी दिखाई देगी, यहाँ पे प्रीव्यू आप अपने चेक कर सकते हो। प्रीव्यू चेक करने के बाद I have verified the details enter the registration and wish you submit the same, यहाँ पर लिख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे दिखाई दे रहा है no I want to change some details, तो यहाँ पे ओके कर सकते हो चेंज में, लेकिन हमको पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है क्योंकि मैंने चेक कर लिया। उसके बाद कंटिन्यू करें, देन ओके करें यहाँ पर। तो फाइनली आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, आप देख सकते हैं ये रहा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और अब आपको लॉगिन करना होगा। इसको स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा, click here to login section पे क्लिक करें और यहाँ पे आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर था ध्यान रखिएगा, यहाँ पर देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करें, अपनी जो भी डेट ऑफ बर्थ थी। उसके बाद लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे सारी चीज़ें शो करके आपकी जो भी डिटेल्स यहाँ पे फिल किए हो। देन आपको क्या करना है, click here to upload photo and signature इस सेक्शन पे क्लिक कीजिएगा एरो मार्क पे, और यहाँ पे आपको फ़ोटो अपलोड करना है। फ़ोटो आपका जो होगा साइज़ लेस देन फिफ्टी के बी से नीचे होना चाहिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और सिग्नेचर की साइज़ जो होगी वो दस के बी से लेकर चालीस के बी के बीच में होगी, फ़ोटो बीस के बी से लेकर पचास के बी के बीच में। और अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले फ़ोटो अपलोड करना है, चूज फाइल पे क्लिक करें, अपने फाइल सेक्शन ओपन करें और जो भी फोटो आपको अच्छा लगे उसे अपलोड कर दें, यहाँ पे कर दें। फोटो सिग्नेचर जो अपलोड कीजिएगा फाइनली यहाँ पे अपलोड जब हो जाएगी उसके बाद ही अपलोड पे क्लिक करें। देखिएगा इस बीच में एक आपका प्रोसेस होगा पेमेंट का, ध्यान रहे आपकी जो भी जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट है तो क्योंकि रेलवे में कई बार मैंने पेमेंट करते हुए बताया, आप आराम से कर लोगे, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पेमेंट आपको क्लिक करना है, कार्ड डिटेल्स फिल करनी है, कंफर्म करनी है, ओटीपी डालनी है, पेमेंट आपका हो जाएगा। उसके बाद फोटो वगैरह अपलोड करनी है, देन आपका प्रोसेस यहाँ पे फोटो अपलोड करने के बाद ही पेमेंट होगा। उसके बाद यहाँ पे दिखाई देगी आपकी जो फॉर्म है सबमिट हो गई है, फोटो सिग्नेचर जैसे अपलोड करोगे। You have successfully completed registration process RRC South Eastern Railway application for apprenticeship 2021-22, please print your application for your record, do not forget to log out. तो अपना एप्लीकेशन प्रिंट आउट पे क्लिक कीजिएगा। तो फाइनली ये रही आपकी एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट, आप इसे यहाँ पे प्रिंट सेक्शन पे निकाल लीजिएगा। देखिए इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन यहाँ पे नहीं आया है क्योंकि मैंने बहुत बार ट्राई किया है और अभी ओपन हुई है इसकी साइट, तो आराम से देख लेना। आपका अगर मांगे जाए बाद में तो डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देना। हालांकि इसकी डिटेल्स यहाँ पर दी नहीं गई, आपको भी नहीं मांगी जाएगी। आराम से अगर नहीं मांगी जा रही है आराम से रहो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम्स आपको यहाँ पर नहीं आने वाली है। तो होपफुली गाइस बिल्कुल इसी तरीके से साउथ ईस्टर्न रेलवे अप्रेंटिसशिप का फॉर्म फिल करना है। आपको कहीं पर भी डाउट नहीं आनी चाहिए, फिर भी कोई इश्यूज हो पेमेंट वगैरह में आप कमेंट करना, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।